दोस्तों, आप सभी का स्वागत है टेक इकरार यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में आपको बताएंगे State Bank of India का user id password आप भूल चुके हैं नेट बैंकिंग का। तो दोस्तों, आप कैसे State Bank of India का एसबीआई का नेट बैंकिंग का password user id कैसे आप online पता कर सकते हैं और अपना password को कैसे आप दोबारा आप बना सकते हैं, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी लाइव प्रूफ के साथ बताएंगे। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और टेक इकरार यूट्यूब चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको यहाँ पर अपना user id और password एसबीआई का भूल चुके हैं तो आपको SBI online आपको सर्च कर लेना होगा। आपको यहाँ पर देख सकते हैं State Bank of India के साइट पर आ चुके हैं। आपको यहाँ पर देख सकते हैं, इसी पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर देख सकते हैं पर्सनल बैंकिंग लॉगिन, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको कंटिन्यू, यहाँ पर कंटिन्यू टू लॉगिन, यहाँ पर आपको क्लिक कीजिएगा। आपके user id password आप भूल चुके हैं तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको फॉरगेट का ऑप्शन आपको दिख रहा है, forget user id, तो आपको इसी पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं ये डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। आपको इसी पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा कि आप user id फॉर्मेट करना चाहते हैं, अपना user id को पता करना चाहते हैं, तो आपको इस पर क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे नेक्स्ट पे हम क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर आपके पास जो भी आपका सी I F number होता है, आपको अपना सी I F number यहाँ पर और अपना जो भी कंट्री इंडिया है आप इंडिया पर सेलेक्ट कीजिएगा, अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर और ये जो कैप्चा दिख रहा है कैप्चे को इस बॉक्स में डाल के सबमिट पर क्लिक कीजिएगा। ना होगा। जैसे आप सबमिट पर आप क्लिक करेंगे, आपका State Bank of India से जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर ओ टी पी आया हो, ओ टी पी को आपको इस बॉक्स में इंटर कर दीजिएगा, कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा। आपके पास ओ टी पी नहीं आता है तो यहाँ पर चेक, चेक रिसेंट ओ टी पी पर क्लिक करके अपना ओ टी पी को मंगा सकते हैं। तो आप फॉर्म पर आपको क्लिक कर देना होगा। आपका user id, आपका एस, एस बी आई का नेट बैंकिंग का user id आपके सामने यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, आपको अपना password के लिए आपको यहाँ पर देख सकते हैं आपका user id आप फाइंड कर लिया है, आपने पता कर लिया है। तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर फिर दोबारा आना होगा, फॉरगेट पर आपको फिर दोबारा क्लिक करना होगा password अपना सेट करने के लिए। तो हमने यहाँ पर फॉरगेट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको देख सकते हैं, इस पर क्लिक कीजिएगा। अब password को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा। जैसे password हम अपना यहाँ पर फॉरगेट करना चाहते हैं, password, password सेलेक्ट कर लेते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होगा। जैसे नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे, आपका जो user id था वो user id आपने यहाँ पर इंटर कर दीजिएगा और अकाउंट नंबर और कंट्री सेलेक्ट कीजिएगा, mobile number, date of birth, कैप्चा कोड ए वाला बॉक्स में इसमें इंटर करके सबमिट पर क्लिक कीजिएगा, को क्लिक कर देना होगा। जैसे आप सबमिट पर आप क्लिक करेंगे, आपके जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर आपको इंटर कर देना होगा। यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक कर देना होगा। आपके पास ओटीपी नहीं आता है तो री चेक रिक्वेस्ट आपको यहाँ पर ओटीपी को दोबारा मंगा सकते हैं। ओटीपी आपको इंटर करके कंफर्म पर आपको क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप अपना जो user ID के साथ आप या तो डेबिट कार्ड के साथ अपना जो भी आप नेट बैंकिंग का password सेट करना चाहते हैं, तो हमने यहाँ पर आप, आपके पास जो भी है आपको यहाँ पर देख सकते हैं। हमने यहाँ पर डेबिट कार्ड पर क्लिक करेंगे। डेबिट कार्ड का डिटेल आपको इंटर करना होगा। जैसे आप देख सकते हैं डेबिट कार्ड जो भी एटीएम कार्ड के डिटेल आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कीजिएगा। आपको यहाँ पर जो भी है आपका जो डेबिट कार्ड का डिटेल आपको यहाँ पर शो कर लिया जाएगा। अब यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि आपको डेबिट कार्ड पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर कंफर्म पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप कंफर्म पर आप क्लिक करेंगे, आपका जो भी डेबिट कार्ड का है ईयर, आपका मंथ और ईयर और आपका जो नाम प्रिंट है डेबिट कार्ड पर, वो नाम आपको अपना पिन और ये जो कैप्चा दिख रहा है कैप्चे इंटर करके आपको प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। दोस्तों हमने यहाँ पर डेबिट डिटेल डाल दिया है। अब यहाँ पर प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप प्रोसीड पर आप क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो भी है रेफरेंस, आपके जो भी आपको यहाँ पर आपके यहाँ पर न्यू password सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है। तो जो भी आप password यहाँ पर रखना चाहते हैं आपको यहाँ पर इंटर कर दीजिएगा। रिकन्फर्म आपको करना होगा और सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। हमने यहाँ पर password सेलेक्ट करके सबमिट पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर ही देख सकते हैं हमारा सक्सेसफुली password क्रिएट हो चुका है। हमारा user ID भी फाइंड कर लिया है। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर दोबारा आपको SBI के जो भी आपने अपना user ID password आपने बना रखा है, अपना user ID पता कर लिया है, तो आपको अपना user ID यहाँ पर डालिएगा और आपका जो password है password इंटर करके और यहाँ पर जो कैप्चा दिख रहा है कैप्चा को इस बॉक्स में डाल के लॉगिन पर क्लिक कीजिएगा। डिटेल इंटर करेंगे, आपके जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर देख सकते हैं ओटीपी को इंटर कीजिएगा, सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। आप देख सकते हैं कि आप internet banking SBI का internet banking में आप लॉगिन हो चुके हैं। आपको हमने बताया कि अपना user ID forget कर सकते हैं और अपना password आप भूल चुके हैं तो आप ऐसे ही अपना user ID और password को क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और TECH AKRAR चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले ठीक है, बाय, थैंक यू.